नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे आज दिनांक 6 July 2021 को राज्य के नगर निकायों में वन टू फाइव के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया चली है। तो दिन भर में कितने अभ्यर्थी चयनित हुए हैं उनका सूची जारी कर दिया गया है। साथ ही साथ कितना रिक्ति अभी भी खाली है वो भी हम आपको बताएंगे। यहाँ पर देखिए, सबसे पहला जो है आपका अररिया, दो नगर निकाय में यहाँ पर काउंसलिंग हुई जहाँ पर 28 सीटें थी और यहाँ पर चयनित अभ्यर्थियों की संख्या मात्र 11, आखिर कैसे। इसके बाद अरवल में एक नगर निकाय में आठ सीटें थी जहाँ पर सात अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। औरंगाबाद में चार नगर निकाय में अड़तीस सीटें थी और यहाँ पर बत्तीस स्टूडेंट चयनित हुए हैं। बांका में एक नगर निकाय में काउंसलिंग हुई है जहाँ पर सत्रह सीटें थी, ग्यारह अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। तो बड़ी संख्या में ये सीटें खाली बच रही है, तो आखिर कैसे, जबकि उतनी ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट पहुंच रहे हैं फिर भी सीटें खाली बच रही है। आप सभी को बता दें, अगर आप किसी भी कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं, अगर जनरल में सीट खाली है और आपका मेरिट बन रहा है तो आपका सिलेक्शन जनरल से भी हो सकता है, और ऐसा आज के काउंसलिंग में हुआ है। तो यहाँ पर जनरल से तो सीट बचनी ही नहीं चाहिए, लेकिन पूर्णिया में जनरल से तीन सीटें बची हुई है और एक जो है कैटेगरी से बचा हुआ है। चार सीटें था, चारों में चारों सीटें यहाँ पर बचा हुआ ही है, मतलब एक भी स्टूडेंट यहाँ पर चयनित नहीं हुआ है। वो भी हम आपको लास्ट में दिखाएंगे। बेगूसराय में दो नगर निकाय में काउंसलिंग हुआ है जहां पर बयालीस सीटें थी, छब्बीस सीटें भरी गई है, बाकी यहां पर अभी भी खाली है। इसके बाद यहां पर देखिए पूर्वी चंपारण में तीन नगर निकाय में काउंसलिंग हुई जहां पर चालीस सीटें थी, बीस अभ्यर्थी यहां पर चयनित हुए हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे आते हैं गया, सत्ताईस सीटें थी, सत्रह स्टूडेंट चयनित हुए हैं। इसके बाद जमुई में आठ सीटें थी, यहाँ पर छः अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। इसके बाद कटिहार में तीन नियोजन इकाई में उनतीस सीटें थी, सोलह अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। किशनगंज में तीन नियोजन इकाई में चौदह सीटें थी, पाँच अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। खगड़िया में दस सीटें थी, नौ का चयन हुआ है। अब यहाँ पर देखिए मधेपुरा की हम आपको बता रहे हैं, मधेपुरा में दो नगर नियोजन में जो है यहाँ पर शामिल भी थे और लेट तक यहाँ पर हम रुके हैं, और जब लास्ट में बोला गया कि सीट अब खाली नहीं बची है तो वहाँ से हम लौट करके आए हैं। और यहाँ का जब डिटेल में अगर जो है पता चलता है कि जनरल में कितना खाली है, अलग-अलग कैटेगरी में कितना खाली है, तो ही हम आपको बता पाएंगे। अगर जनरल में खाली होगा तब तो ये अन्याय है, क्योंकि जो अभ्यर्थी कैटेगरी से है अगर उनका मेरिट बन रहा है, जनरल में सीट खाली है, तो यहाँ पर जनरल से जो है वो अभ्यर्थी अपना काउंसलिंग करवा सकते हैं। और आज जो है यहाँ पर काउंसलिंग हुआ भी है। साथ ही साथ जो भी फीमेल कैंडिडेट है वो किसी भी कैटेगरी से है तो वो जो है किसी भी कैटेगरी में अगर सीट खाली है तो वहाँ पर काउंसलिंग करवाए हैं।
उसके अलावे जो है जनरल में भी जो है वो काउंसलिंग करवाए हैं, क्योंकि उनका जो है सभी कैटेगरी में आरक्षित है सीटें, तो वो भी जो है उनका लाभ लिया है। इसके बाद यहाँ आगे देखेंगे तो मधुबनी छः सीटें थी, पाँच का चयन चयन हुआ है। मुंगेर में तीस सीटें थी, बाईस का चयन हुआ है। नालंदा में अड़तालीस सीटें थी, तैंतालीस का चयन हुआ है। पटना में पैंसठ सीटें थी, बड़ी संख्या में अभ्यर्थी पहुँचे होंगे, लेकिन यहाँ पर पैंतीस अभ्यर्थी का ही चयन हुआ है। इसके बाद पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो सतहत्तर सीटें थी, बड़ी संख्या में यहाँ पर स्टूडेंट पहुँचे, फिर भी यहाँ पर तैंतालीस सीटें खाली है। आप देख सकते हैं ये पूर्णिया नियोजन इकाई का है। अब यहाँ पर देखेंगे नगर पंचायत कस्बा की बात करें तो यहाँ पर चार सीटें थी, चारों में चारों सीटें यहाँ पर खाली रह गई है, एक भी सीटें यहाँ पर भरी नहीं जा सकी है। इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर एक भी स्टूडेंट नहीं पहुँचा होगा, ज़रूर कुछ ना कुछ यहाँ पर चल रहा है। इसको लेकर के शिक्षा विभाग की जो है यहाँ पर नज़र जानी चाहिए, यहाँ पर आखिर सीट खाली कैसे बच रही है। इसके बाद यहाँ पर आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद यहाँ पर बात करें तो टोटल सात सौ बेरासी सीटों पर आज काउंसलिंग हुआ है, जिसमें मात्र चार सौ पंचानवे अभ्यर्थी ही चयनित हो पाए हैं। तो मतलब यहाँ पर जो है बड़ी संख्या में लगभग यहाँ पर देख सकते हैं पाँच सौ स्टूडेंट, यहाँ पर आठ सौ स्टूडेंट, तीन सौ सीटें खाली जा रही है आठ सौ सीटें पर, सोच सकते हैं। तो ये जो है ऐसा नहीं है कि अभ्यर्थी नहीं पहुँच रहे हैं, अभ्यर्थी पहुँच रहे हैं, लेकिन उसको रोस्टर नहीं मिल पाता है। किस नियोजन इकाई में कितनी सीटें हैं ये रोस्टर नहीं मिल पाता है, किस कैटेगरी में कितना सीटें हैं। जैसे कि हम आपको बताएं, ये मधेपुरा डिस्ट्रिक्ट का नगर नियोजन इकाई का रोस्टर है। यहाँ पर देखिए नगर परिषद, नगर पंचायत, यहाँ पर देखिए पाँच सीटें हैं, सात सीटें हैं, टोटल बारह सीटें हैं। जबकि यहाँ पर जो सीटें दर्शाई गई थी, यहाँ पर देखेंगे तो चौंतीस सीटें दर्शाई गई। आखिर यहाँ पर रोस्टर का पता नहीं चल पा रहा है स्टूडेंट को कि कहाँ पर किस कैटेगरी में कितनी सीटें हैं, इस वजह से भी यहाँ पर स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे हैं। आप एक बार इसको ज़रूर चेक कीजिए और इस पर सवाल उठा सकते हैं तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।